अध्यक्ष मोर्या सबसे पहले तो मैं प्रतिपक्ष के प्रति आभार व्यक्त करना चाहता हूं और आभार इसलिए व्यक्त करना चाहता हूं कि डी मोनेटाइजेशन जिसे बोल चाल की भासा में नोटबंदी कहते हैं इस नोटबंदी के सवाल को लेकर सरकार के इंटेंशन पर किसी ने संदेह व्यक्त नहीं किया है इसलिए आभार व्यक्त करना चाहता हूँ हाँ यह सच है कि लोगों को इस बात पर आपती है कि इसका implementation जिस तरीके से होना चाहिए वह शायद इन लोगों के सोच के आधार के अनुसार वह नहीं हो पा रहा है लेकिन अध्यक्ष महोदया मैं यही कहना चाहता हूँ कि जहां तक सत्तापक्ष का प्रस्ण है हम इस पर बहस करने को अभी अभी बहस करने को हम इस पर तयार हैं और हम यह जानना चाहते हैं हम यह जानना चाहते हैं कि implementation को लेकर कहां पर क्या कटनाई पैदा हो रही है क्या अठ्चने पैदा हो रही है और मैं प्रचपक्ष को आस्वस्त करना चाहता हूँ अध्यक्ष महोदया है कि जो भी implementation की कटनाईयों से सदन को प्रचपक्ष ऑगत कराएगा उसका यथा संभव निराकरण करने की हम लोग अपनी तरब से भरपूर कोशिश करेंगे और जो भी यह फैसला हुआ है यह जो भी यह फैसला हुआ है हमारे प्रधान मंतरी ने जो फैसला किया है यह रास्टरहित को ध्यान में रखकर फैसला किया है देश की अर्थ जवस्था को एक टाकत देने के लिए भारत की अर्थ जवस्था को मजबूत बनाने के लिए ये फैसला किया है काले धन की एक पैरलल एकुनामी पैरलल एकुनामी की जो चर्चा होती थी उसे स्वाप्त करने के लिए ये फैसला किया है आतंकबाद, माववाद, उग्रबाद की जो घटनाएं लगाता बढ़ रही थी और जिस तरीके से ब्लैक मनी की और फेक करिंसी की सप्लाई हो रही थी उसे रोकने के लिए हमारे पुदान मंतरी ने फैसला किया है जटिंगो दया इसलिए इसलिए मैं प्रत्वक्ष से विनम्रता पुर्व का नोद करना चाहता हूं कि आप यह किसे नियम की बात छोड़िये देखे आप सबने प्लीज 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 सुन दो ले ना पूरी बात नहीं सुनोगे प्लीज कल्या जी भात तो सुनना चाहीए प्लीज बेटिए आप पूरा कीजियए प्लीज बेटिए कल्या drown जी यह प्लिया hoc प्लीज बेटिए न liar फिल बाततों रेकॉर्डीज लेक़ ना चाहिए जब्ली राजना जी केवल जो जो राजना जी दोलेंगे वही रेकार्ट में जाएगा, ऐसा मैंने किसी को अलाव नहीं किया है, I am sorry, I am sorry, राता जी प्लीज कम्प्लीट, बैठिये, प्लीज, बैठिये, प्लीज बैठिये, कल्या, कल्यान की, क्या है यह, कम्प्लीट करें, अध्यक्ष मोरिया, मैं यहनी वेदन कर रहा था, कि आपने देखा, कि बहुत किस नियम के अंतरगत होनी चाहिए, इस प्रशन पर भी, यह पूरा का पूरा अपोजिशन डिवाइड़ है, एक ओपिनियन भी नहीं है, कि इस पर जो इस नियम के अंतरगत होना, क्यों, है, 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 क्यों कि मैं, मैं देख रहा हूँ, जैसे हमारे, जैस आते हैं, और मैं पुनहे आस्तवस्त करना चाहता हूँ, इंप्लिमेंटेशन को लेकर कहीं पर सरकार के पार्ट पर, यदि कोई कमी रह गई होगी, हम उसे ठीक करेंगे, क्योंकि हमारे, जो यह फैसला हमारा है, रास्ट्र के हित में लिया गया फैसला है, अद्यक्ष पर छोड़िये, जिस भी नियम के अंतर का चर्चा कराना चाहती हो, अथवा बिना नियम के चर्चा कराना चाहती हो, तो चर्चा हम सब को प्रारंब करनी चाहिए, मैं खड़के साहब, आप से भी बिनमरता पूर्वकर अन्रोद करता हूँ, तत्ता पक्ष चर्चा के कि याग